एक्साइटिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और कल है expiry के दिन और इस दिन के लिए हम तैयारी करेंगे। Nifty and bank Nifty option chain को देखेंगे, चार्ट को एनालिसिस करेंगे और बजट के बाद जो आज मोमेंटम बना है तो क्या ये मोमेंटम कल एक्सटेंड होगा, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं यहाँ पे कि निफ्टी और bank Nifty किस तरीके से बिहेव कर सकते हैं कल के ट्रेडिंग सेशन में। कल मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग सेशन होगा क्योंकि कल है expiry और कह सकते हैं आफ्टर the budget market एक कह सकते हैं अपने स्विंग हाई के आसपास ही ट्रेड कर रहे हैं, तो क्या यहाँ से शॉर्ट कवरिंग बढ़ेगी या फिर थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आएगी, इसको हम समझ रहे हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे ऑप्शन चेन डाटा को यहाँ पे हम अंडरस्टैंड करते हैं। तो ऑप्शन चेन डाटा में आपको क्लियरली यहाँ पे कुछ इंडिकेशन मिलेंगे। वो इंडिकेशन यहाँ पे क्या बता रहे हैं कि सत्रह हज़ार सात सौ की जो पुट है आप देख सकते हो यहाँ पे सत्रह हज़ार सात सौ की आप पुट देखो, ये यहाँ पे आपको क्या है अनवाइंडिंग स्टार्ट हो गई है। इसका मतलब क्या है, कॉल राइटर थोड़े से बैकफुट पे जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। और पुट पे बात करें तो ऑलमोस्ट 46.8 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हो गया है। सत्रह आठ सौ की बात करते हैं तो 15 लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे भी ऐड हो गया है पुट साइड पे, और कॉल साइड पे आपका thirty eight, thirty eight lakh का ओपन इंटरेस्ट आपका कॉल साइड पे है। इसके ऊपर बढ़ते हैं तो सत्रह नौ सौ पे अभी कुछ भी यहाँ पे एक्शन नहीं दिख रहा है पुट साइड पे। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि जाहिर सी बात है कि हम सत्रह आठ सौ लेवल वाइज यहाँ पे पुट राइटर ऊपर की तरफ बढ़ रहे हैं। ऐसा नहीं है कि मार्केट के ट्रेंड को देख के एग्रेसिवली यहाँ पे ऊपर की तरफ पुट राइटिंग शिफ्ट हो रही है, ऐसा नहीं है। उसके साथ साथ आप देख रहे हो यहाँ पे देखो चेंज इन परसेंटेज आप देख सकते हो नाइनटी नाइन्टी फोर सेवेंटी परसेंट तक प्रीमियम ड्रॉप हो रहा है, यानी स्टिल अभी भी प्रीमियम यहाँ पे हाई हैं। और विक्स जिस तरह से कूल डाउन हो रहा है तो कल भी यहाँ पे तेज़ी से प्रीमियम घटते हुए दिखाई देंगे। तो इसीलिए मैंने आपको सुबह रिकमेंड किया था आप सत्रह हज़ार सात सौ का शॉर्ट स्ट्रेडल बेच सकते हो, जो कि अराउंड अभी भी देखा जाए तो जब मैंने इसको रिकमेंड किया था करीब वन सेवेंटी के आसपास चल रहा था, तो अभी भी ये अगर देखा जाए तो forty six plus one twenty four around still one seventy का ही चल रहा है, जबकि निफ्टी अस्सी पॉइंट। तो चलते हैं चार्ट पे और देखते हैं निफ्टी का चार्ट क्या बोल रहा है। हमें ऑप्शन चेन डाटा से क्लियरली इंडिकेट मिल गया है कि मार्केट अभी भी स्टिल बुलिश है और हम तेज़ी की तरफ ही यहाँ पे पार्टिसिपेट करने की कोशिश करेंगे। चार्ट को अंडरस्टैंड करें तो चढ़ते हैं चार्ट पे यहाँ पे और चार्ट को देख लेते हैं एक बार। ये है निफ्टी का डे चार्ट और इसको रिफ्रेश किया, यहाँ पे आपको क्लियरली दिख रहा है कि डे हाई पे जाके निफ्टी बंद हो रहा है। अब कल के ट्रेडिंग सेशन में एक ही चीज़ इंपॉर्टेंट रहेगी कि अगर आज का ट्रेडिंग सेशन में आपको यहाँ पे कुछ बताने की कोशिश करूँ, देखो पंद्रह मिनट का चार्ट है यहाँ पे। सबसे अच्छी चीज़ इसने सत्रह हज़ार छः सौ पचास के ऊपर गैप अप ओपनिंग दिखाई, उसके बाद इस लेवल को इसने टेस्ट नहीं किया है, तो ये लेवल आपके लिए सपोर्ट का काम करेगा, जो कि है सत्रह हज़ार छः सौ चालीस से लेके छः सौ बीस का। ऊपर के लेवल पे आप देख रहे हो यहाँ पे बहुत ही स्लो मूवमेंट है, तो अगर यहाँ पे मार्केट कल फ्लैट खुल के सत्रह हज़ार आठ सौ को निकालता है, यानी फ्लैट खुल के, गैप अप की बात ही नहीं कर रहा मैं, अगर ये फ्लैट खुल के सत्रह आठ सौ को निकालता है तो एक्सपायरी का एक अच्छा खासा मोमेंटम यहाँ पे बन सकता है, क्योंकि अभी तक मार्केट ने एक जो एक बाइंग होनी चाहिए थी, एक प्रॉपर एक स्ट्रेट लाइन की, वो अभी भी नहीं देखने को मिली है। बहुत ही स्लोली मार्केट ऊपर जा रहा है। तो अगर कल फ्लैट खुल के पॉजिटिव प्राइस एक्शन बनाता है तो फिर यहाँ पे चांसेस हैं कि ये ऊपर की तरफ बढ़ सकता है और टारगेट आपका सत्रह नौ सौ और अठारह हज़ार भी आपका बन सकता है, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे एक अच्छा खासा मोमेंटम देखा जा रहा है। तो आप एक एक टारगेट के हिसाब से यहाँ पे प्ले आउट कर सकते हो। कोई भी इंटरडे की डिप आपको अगर मिलती है सत्रह हज़ार सात सौ तक की, तो आप वहाँ पे एक बाइंग अपॉर्चुनिटी यहाँ पे ढूंढ सकते हो निफ्टी के अंदर। ये चीज़ निफ्टी क्लियरली यहाँ पे इंडिकेट कर रहा है। बात कर लेते हैं bank nifty की, तो bank nifty को भी देख लेते हैं एक बार bank nifty कैसा कामकाज कर रहा है। तो सबसे पहले bank nifty का डे चार्ट क्लियरली काफ़ी स्ट्रॉन्ग कैंडल है, डे हाई पे ही बंद हुई है, तो यानी चालीस हज़ार तक निफ्टी यहाँ पे bank nifty थोड़ा सा और मोमेंटम में रह सकता है, यानी सात सौ पॉइंट अभी है। तो कल आपको किस चीज़ पे ध्यान रखना है, अगर यहाँ पे फर्स्ट हाफ में कोई प्रॉफिट बुकिंग आती है तो सेकंड हाफ में आपको एक पुल बैक देखने को मिल सकता है और आपको यहाँ पे पुल बैक के लिए प्ले करना चाहिए, यानी आपको डिप का यूटिलाइजेशन करना है। डिप कहाँ तक की आनी चाहिए, अराउंड आज के दिन में इसने थर्टी नाइन थाउजेंड को परफेक्टली होल्ड किया। यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे एक डिप आई, उसके बाद इसने इसको परफेक्टली होल्ड करके रखा है। तो अगर कोई भी डिप आती है कहाँ तक की, थर्टी नाइन नाइन्टी तक की आपको कोई भी डिप मिलती है तो आप यहाँ पे एक लॉन्ग अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हो। ऊपर की तरफ टारगेट आपको थर्टी नाइन सेवन फिफ्टी तक का मिल सकता है। ये चीज़ आप क्लियरली यहाँ पे समझ लीजिए, यानी अभी भी मार्क bank nifty के पास जगह है चलने की अच्छा खासा। ये चीज़ यहाँ पे क्लियरली समझ लीजिए, क्योंकि ग्लोबल मार्केट में एक अच्छी रिकवरी देखने को मिल रही है, तो आपको यहाँ पे एक लॉन्ग का ही व्यू लेके चलना चाहिए। बट थोड़े से प्रीमियम हाई है तो उसकी वजह से आपको यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर के लेवल पे सावधान रहना है। नैस्डैक फ्यूचर अभी ढाई सौ पॉइंट ऊपर कामकाज कर रहा है और डाउ फ्यूचर करीब फिफ्टी पॉइंट ऊपर कामकाज कर रहा है। एस जी एक्स निफ्टी सत्रह हज़ार आठ सौ पचास पर कामकाज कर रहा है, यानी अब गैप अप ज़्यादा देखने को मिलेंगे क्योंकि यूएस मार्केट में भी रिकवरी है, प्लस जिसकी वजह से क्या है कि निफ्टी भी गैप अप, अब कल भी यहाँ पे अगर सौ पॉइंट का गैप अप हो जाएगा तो काम करने की कोई जगह नहीं बचती है अगर, और कॉन्ट्रा ट्रेड ले नहीं सकते। क्यों नहीं ले सकते? क्योंकि अभी भी स्टिल मार्केट के पास जगह है चलने की। या तो निफ्टी सीधा सीधा सत्रह नौ सौ पचास, नौ सौ साठ के जोन में खुले तो वहाँ से आप कॉन्ट्रा ट्रेड ले सकते हो, क्योंकि ऑलरेडी डे चार्ट पे काफ़ी अच्छा मोमेंटम देखने को मिल गया है, है। बट ऐसा पॉसिबल फ़िलहाल तो नहीं है, क्योंकि आप देख रहे हो लास्ट इसका जो रेजिस्टेंस था, अगर मैं ये सारे हटाता हूँ तो ये देखो, ये था इसका लास्ट रेजिस्टेंस जहाँ पे ये अटका था। तो कल एक एक्सपेक्टेशंस है यहाँ पे कि अगर गैप अप खुलता है तो थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग के बाद ये ऊपर की तरफ स्विंग दिखा सकता है। तो यहाँ पे अगर कोई ज़्यादा बड़ा गैप अप नहीं खुलता है या फ्लैट खुलता है मार्केट, तो हम यहाँ पे पॉजिटिव साइड ट्रेड करने की कोशिश करेंगे।
अदरवाइज़ यहाँ पे आज की तरह कल भी यहाँ पे इग्नोरेंस ही रहेगा, क्योंकि जो प्रीमियम है वो स्टिल यहाँ पे ड्रॉप हो रहा है, आईवीज ड्रॉप हो रही हैं, विक्स कूल डाउन हो रहा है, तो जिसकी वजह से प्रीमियम क्या है धीरे धीरे घट रहे हैं, बढ़ नहीं रहे हैं। तो आप अगर ऑप्शन सेलर हो तो सत्रह हज़ार सात सौ के नीचे की पुट सेल कर सकते हो, ये समझ लीजिए आप सत्रह छः सौ की पुट भी सेल कर सकते हो, जो कि आपकी सत्रह छः सौ की पुट कितने की चल रही है अभी भी अराउंड टेन रुपीज़ की चल रही है, तो आपको ये रुपये डेफिनेटली मिल सकते हैं। सत्रह सात सौ की पुट देखी जाए तो ये करीब ट्वेंटी एट की यहाँ पे चल रही है, ठीक है। और नहीं, हाँ, यहाँ पे जो मैं आपको शॉर्ट स्ट्रेडल की बात कर रहा था वो आपका अराउंड डेढ़ सौ रुपये का चल रहा है, जो कि सुबह हमने एक सौ सत्तर रुपये पे सेल करने की बात करी है। अपार्ट फ्रॉम निफ्टी अस्सी पॉइंट वहाँ से चला, लेकिन इस शॉर्ट स्ट्रेडल में वैल्यू घटी ही है। तो इसीलिए यहाँ पे आप जो कर सकते हो वो ये भी कर सकते हो कि सत्रह आठ सौ का शॉर्ट स्ट्रेडल बेच सकते हो। यहाँ पे भी करीब करीब देखा जाए तो साठ एक सौ तीस रुपये का प्रीमियम है, जो कि काफ़ी अच्छा प्रीमियम है देखा जाए तो। तो थोड़ा सा आप Option SELLING को अगर प्रेफर कर सकते हो एक दो ट्रेडिंग सेशन या इस पर्टिकुलर सीरीज़ यानी कल की expiry तक, वो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। नेक्स्ट expiry तक यहाँ पे विक्स और कूल डाउन हो जाएगा तो प्रीमियम इतने हाई नहीं होंगे, फिर आप इजीली यहाँ पे ऑप्शन बाइंग करके काम कर सकते हो। बट तो फिलहाल यहाँ पे थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है कि थोड़ा सा आपको Option SELLING पे या फिर आप अवॉइड कर सकते हो ट्रेडिंग सेशन, ये भी आपके लिए बेस्ट सूटेबल हो सकता है। क्योंकि आपको दिख रहा है अभी भी यहाँ पे देखो अठारह हज़ार सौ की जो अठारह हज़ार की कॉल देखो दस रुपये की ट्रेड कर रही है यहाँ पे। ये क्या है, सुबह खुलेगा मार्केट अराउंड चार पाँच रुपये की यहाँ पे हो जाएगी। तो ये प्रीमियम थोड़े से कह सकते हैं कि अभी भी थोड़े से ज़्यादा हैं। कल की expiry हो जाएगी, फिर यहाँ पे नेक्स्ट expiry में आपको प्रीमियम ठीक ठाक मिलते हुए दिखाई देंगे। तो आपको क्या नज़र रखनी है, फ्लैट खुल के ऊपर निकलता है तो बाइंग की अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है, अगर कोई गैप डाउन ओपन होता है तो भी बाइंग की अपॉर्चुनिटी ही ढूंढनी है आपको। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। एक बड़ा गैप अप होता है, लेट सपोज सत्रह हज़ार आठ सौ पचास सत्तर के जोन में, आठ सौ सत्तर के जोन में खुल रहा है, तो आपको यहाँ पे ट्रेडिंग अवॉइड करना है, फिर आपको प्राइस एक्शन ही यहाँ पे देखना पड़ेगा। सेम चीज़ bank nifty के लिए आपका अप्लाई होता है। ग्लोबल मार्केट की मैं बात कर चुका हूँ ऑलरेडी, अभी पॉजिटिव कामकाज कर रहे हैं। अगर ये ऊपर के लेवल पे ही टिक जाते हैं तो यहाँ पे कह सकते हैं कल का ट्रेडिंग सेशन भी हमारे लिए एक गैप अप ट्रेडिंग सेशन रहेगा। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँ हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।